दोस्तों A B C coaching YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में class eleven के chemistry के most important V V I objective question बताने वाला हूं, तो सभी छात्र अंत तक बने रहें। और इस वीडियो में जितने भी objective question बताऊंगा उन सभी को एग्जाम से पहले आप लोगों को अच्छे तरीके से रट लेनी है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए chemistry का सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि छः ग्राम कार्बन में मोलों की संख्या कितनी होगी। तो इसका आंसर अगर हो जाएगा दोस्तों जीरो दशमलव पाँच मोल, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपका दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से किसका आई ई वन मान सबसे अधिक होगा। तो दोस्तों यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, नाइट्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन और सोडियम। तो नाइट्रोजन का जो है आई ई वन जो है सबसे अधिक होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए तो यहाँ पे दिया हुआ है कि यहाँ पे कह रहा है कि which of the following weighs the most, यानी कि निम्नलिखित में से किसका द्रव्यमान जो है सर्वाधिक होगा। तो इसका आंसर दोस्तों सोडियम का, यानी कि सोडियम मोल का जो है सर्वाधिक द्रव्यमान होता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एक मोल एन ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए तो यहाँ पे दिया हुआ है कि एक कार्बनिक यौगिक कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन से मिलकर बना है, इसके तत्वों के विशेषण से अड़तीस दशमलव सात एक प्रतिशत एवं हाइड्रोजन नौ दशमलव छः सात प्रतिशत प्राप्त होता है, इसका मूलानुपाती सूत्र होगा। तो देखिए यहाँ पे मूलानुपाती जो है सूत्र यहाँ पे पूछा जा रहा है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों कार्बन की जो है मात्रा कितनी है अड़तीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत और हाइड्रोजन की मात्रा कितना है नौ दशमलव सड़सठ प्रतिशत है। तो अब यहाँ पे कहता है मूलानुपाती सूत्र क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सूत्र होगा सी एच थ्री ओ हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी में दिया हुआ है। इसको अच्छे से आप लोगों को याद कर लेनी है। अगला क्वेश्चन देखिए तो यहाँ पे दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किसके कार्बन परमाणुओं की संख्या छह जी कार्बन यानी कि सी माइनस बारह में उपस्थित कार्बन परमाणुओं की संख्या के बराबर होगी। तो इसका आंसर है दोस्तों आठ दशमलव जीरो ग्राम मेथेल। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर आपका बी में दिया हुआ है। चलिए इसको अच्छे से आप लोग याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए तो यहाँ पे दिया गया है कि उस विलयन की मोललता ज्ञात कीजिए जिसमें आठ दशमलव पच्चीस ग्राम एच सी एल गैस पाँच सौ ग्राम जल में घुली है। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा एक एम, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि एन ए सी एल के पाँच सौ एम एल जलीय विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए जिसके पाँच दशमलव पचासी एन ए सी एल यानी कि सोडियम क्लोराइड को जल की प्राप्त मात्रा में मिलाकर प्राप्त किया गया है। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच मोल प्रति लीटर, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आपका आंसर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तत्व नवासी एक्स दो सौ इकतीस में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन एवं इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। तो देखिए दोस्तों ये जो होती है समझेंगे, नवासी जो है, ठीक है, नवासी जो है ये प्रोटॉन है और दो सौ इकतीस जो है ये न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन को मिलाकर यहाँ पे दिया गया है। तो इसलिए इसका आंसर है दोस्तों, अगर हम इसको डिवाइड करेंगे, दो डिवाइड में करेंगे तो नवासी तो आपका ये हो गया प्रोटॉन का, और इसको हम डिवाइड करते हैं यानी कि इसको जो है दो भागों में हम बांटते हैं तो एक हो जाएगा एक सौ एक सौ बयालीस और दूसरा हो जाएगा नवासी। तो यहाँ पे हो गए, यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर बी में जो दिया हुआ है नवासी एक सौ बयालीस नवासी, यही आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि वे परमाणु जिसकी द्रव्यमान संख्या समान परंतु परमाणु संख्या भिन्न होती है कहलाते हैं, तो उसको हम कहते हैं समभारिक। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी ग्रुप में समान भौतिक और रासायनिक गुण वाले तत्व पाए जाते हैं क्योंकि, तो क्योंकि उनमें जो है संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है समान होती है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हैलोजन उपस्थित है। तो देखिए दोस्तों हैलोजन उपस्थित है और ये जो क्वेश्चन है ना ये काफी v v i question है और ये पिछले बार भी बोर्ड की परीक्षा में दिया गया था। तो ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा पी समूह में, यानी कि पी ब्लॉक में जो है हैलोजन उपस्थित होते हैं, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि चुंबकीय कक्षक कंटावन क्वांटन क्वांटम संख्या सूचित करता है, यानी कि दोस्तों चुंबकीय जो कक्षक होते हैं वो क्वांटम संख्या सूचित करता है। तो किस तरह की सूचित करता है, वो करता है दोस्तों यहाँ पे उपकोष का त्रिमी अभिविन्यास के अनुरूप में, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। यही आपका सही आंसर होगा, इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि इनमें से कौन सा सेट आइसो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज को निरूपित करता है, जहां पे परमाणु संख्या जो है F बराबर नौ, सी एल जो है सत्रह, एन ए ग्यारह, एम जी जो है बारह है और ए एल जो एल्युमिनियम जो है तेरह है और के का मान उन्नीस और सी ए का मान जो है बीस और एस सी का मान जो है इक्कीस है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि इसका जो है आइसो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज बताना है। तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज जो बताना है, निरूपित करना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा K plus, C A two plus, S C three plus और सी एल माइनस, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए में दिया हुआ है। ये आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें तो देखिए दोस्तों ये जो क्वेश्चन है काफ़ी v v i question है। यहाँ पे जो चौदह नंबर क्वेश्चन दिया है ये पिछले बार भी पूछा गया था। इसका यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया कि समान कक्षा के इलेक्ट्रॉ इलेक्ट्रॉन में विभेद कर सकते हैं, तो किस तरीके से विभेद कर सकते हैं, तो चुंबकीय कक्षक क्वांटम संख्या के द्वारा हम विभेद कर सकते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में इसका आंसर दिया हुआ है। ये आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह दिया गया है कि किसी वस्तु जिसका द्रव्यमान जो है दस एम जी है और सौ एम प्रति एस की गति यानी कि मीटर प्रति सेकंड की गति से गतिशील है वस्तु की इससे जुड़ी जो है तरंग दैर्घ्य का मान होगा। तो तरंग दैर्घ्य का यहाँ पे मान निकालें तो देखिए दोस्तों इसका जो सम, समझेंगे पहले यहाँ पे जो नोट दिया हुआ है ना, नोट को समझें। H बराबर जो दिया है छः point six three into ten पर पावर माइनस थर्टी फोर जूल दिया है, जूल प्रति सेकेंड। तो इसी को हम डिवाइड करें तो यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, इसकी संख्या कितनी है दो है और यहाँ पे कितना जीरो, तो टोटल मिला के कितना हो गया एक हज़ार हो गया ना। तो एक हज़ार में तीन जीरो होता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम अगर जरा ध्यान दीजिए, दस यहाँ पे चौंतीस है और उसका तीन हो गया, यानी कि दस पर पावर कितना है तीन है। इसको हम अगर जोड़ दें तो कितना हो जाएगा सैंतीस। तो ये हो जाएगा इसका आंसर छः दशमलव छः तीन गुना दस पर पावर माइनस सैंतीस मीटर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए में दिया हुआ है। ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि इनमें से कौन सी किसी परमाणु में परमाणु संख्या को निरूपित करता है। इसका आंसर हो जाएगा प्रोटॉन की संख्या, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एन टू प्लस यानी कि number of unpaired electronic in N two plus, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक संख्या कितनी होती है वन होती है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर या पैंतीस डिग्री सेल्सियस ताप पर जो है एक दशमलव दो बार दाब पर एक सौ बीस एम एल यानी कि मोल जो है यहाँ पे धारिता वाले पात्र में गैस की निश्चित मात्रा भरी है। यदि पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड पर गैस को एक सौ अस्सी एम एल धारिता वाले फ्लास्क में स्थानांतरित किया जाता है तो गैस का दाब क्या होगा। तो इसका आंसर निकालें तो दोस्तों इसका आंसर निकलेगा जीरो दशमलव आठ बार, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। इसको अच्छे से आप लोगों को याद कर लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थिर ताप पर गैस की निश्चित मात्रा का दाब उसके आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यह कौन सा नियम है। तो इसका आंसर दोस्तों बायल्स नियम। ठीक है, बायल्स लॉ के अनुसार जो है ये व्युत्क्रमानुपाती को दर्शाती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि आदर्श गैस वह है जो सभी गैस नियमों का पालन करता है। तो इसका आंसर दोस्तों सभी प्रयोग अवस्थाओं में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा ध्यान देंगे, ये काफी v v i question है, पिछले बार भी बोर्ड की परीक्षा में पूछा गया था। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है कि किसी गैसीय मिश्रण में कुल दाब बराबर होता है, तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा प्रत्येक गैस के आंशिक दाब दबाव के योग के बराबर, ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि एस टी पी पर किसी गैस के चार दशमलव चार ग्राम का आयतन दो दशमलव चौबीस लीटर है यानी कि एल है, यह गैस है। तो इसका आंसर दोस्तों सी ओ टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि आक्रमणकारी अभिकर्मक की उपस्थिति में बहुआध बहुआबंध कार्बनिक यौगिकों में प्रदर्शित होने वाला प्रभाव है। तो इसको हम कहेंगे दोस्तों ये हो, हो जाएगा electromeric effect, option number B सही आंसर होगा, यानी कि इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव, ठीक है, हिंदी में कह सकते हैं। इसको आप लोग अच्छे से याद कर लेनी है। अगला क्वेश्चन जो है इक्वेशन है, इसको आप लोगों को अच्छे से समझना है। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि निम्नलिखित अभिक्रिया, यानी कि जो इक्वेशन दिया गया है C H three three C B R H two O C H three three C O H उदाहरण है। तो ये जो है किस चीज़ का उदाहरण है, जरा ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको समझना है। C H three three C है, इस ये जो है यहाँ पे देखिए ये एक आ, जो है अभिकारक है, और यहाँ पे ध्यान देंगे तो इसके साथ में क्या है, जरा ध्यान दीजिए, एच टू के साथ में ये जो है अभिक्रिया कर रही है, जल की उपस्थिति में इसकी जो है ब्रोरियम के साथ जो है अभिक्रिया जब कराई जा रही है तो ब्रोलियम जो है ये नेगलेक्ट हो जाता है, यानी कि ये जो है लुप्त हो जाती है, और H H two जो है, ठीक है, एच टू जो है यहाँ पे ऑक्सीजन हाइड्राइड जो है बन जाता है। तो इसको हम जो है ये जो अभिक्रियाएं हैं ये किसका उदाहरण है, तो ये जो अभिक्रिया है ये प्रतिस्थापन अभिक्रिया है, जो कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पे दिया गया है कि निम्नलिखित यौगिकों का आई यू पी ए सी नाम बताइए। तो देखिए यहाँ पे यूपीएक नाम पूछा जा रहा है, C H three C H बराबर C C H two C H three, उसके बाद सी के जगह हम दिया हुआ है C H two C H two C H three. तो देखिए यह जो क्वेश्चन है ये काफ़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और इसका जो आंसर होगा यह जो है, जरा ध्यान दीजिए, यह जो है तीन एथिल है और दो हेक्सीन है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा, तीन हेक्सिल सॉरी तीन एथिल और दो हेक्सीन। तो इसको अच्छे से आप लोग याद करेंगे, और यह वाला जो इक्वेशन है इसको अच्छे से आप लोगों को पढ़ लेना है, जितने भी एन सी ई आर टी बुक है उसमें सारा इक्वेशन दिया हुआ है, इसको आप लोग याद कर ले, क्योंकि यह जो है हंड्रेड परसेंट जो आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पे दिया गया है कि इनमें से कौन इलेक्ट्रॉन रागी नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन रागी कौन नहीं है, तो A L C L three होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से किस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास A R four S man S one three D ten है, तो इसका आंसर दोस्तों सी यू हो जाएगा, यानी कि कॉपर, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि कार्बन धनायन के अस्थायित्व का सही क्रम है, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसको अच्छे से आप लोग जो है याद कर लीजिएगा, इसको मैं एक बार जो है दिखा देता हूं, और इसको आप लोगों को अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि यह जो है हंड्रेड परसेंट बोर्ड की परीक्षा में इस बार पूछा जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, देखिए लिखा है कि तत्वों के आवर्त वर्गीकरण का आधार है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों परमाणु संख्या के आधार पर जो है तत्वों के आवर्त वर्गीकरण होता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि C H three O C H three तथा C H three C H two O H है, तो यानी कि इसकी जो है यहाँ पे बताना है ये क्या है, ये दोनों क्या है, तो ये जो है यहाँ पे क्रियात्मक समूह समावयव है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ठीक है, चलिए यानी कि फंक्शनल इसोमेरर है। ठीक है, तो ये वाला जो ऑप्शन, ये जो चौंतीस नंबर जो क्वेश्चन है ये काफ़ी v v i है, इसको आप लोगों को अच्छे से याद कर लेनी है, अच्छे से इसको जो है पढ़ लेना है। अगला क्वेश्चन है कि क्षारीय धातुओं का समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, तो इसका हो जाएगा answer N S one, option number B सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि क्षारीय धातुएं ऑक्सीजन अथवा वायु से अभिक्रिया कर बनाती है, इसका आंसर दोस्तों क्षारीय ऑक्साइड बनाती है। अगला क्वेश्चन है कि सी टू में सी ओ टू में के सॉरी के टू है सॉरी के ओ टू में जो है के की ऑक्सीकरण अवस्था है, तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा plus two, option number C सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि सोडियम लौ में कौन सा रंग प्रदर्शित करता है, तो इसका आंसर दोस्तों golden yellow, option number B सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि साल्वे प्रक्रिया में बनाया जाता है, तो साल्वे प्रक्रिया में जो है बनाया जाता है sodium carbonate, option number A सही आंसर होगा। इस वीडियो में मैंने जो है आपको पैंतीस क्वेश्चन जो है केमिस्ट्री के बताए हैं। इन सभी क्वेश्चन को एग्जाम से पहले अच्छे तरीके से याद कर लें, अच्छी तरीके से उसको जो है रट लीजिएगा, इससे कई सारे क्वेश्चन आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाएंगे। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो धाकड़ तैयारी के लिए करने के लिए जो है चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके जरूर रखें, ताकि आगे की वीडियो से आप लोग जो है अपनी तैयारी जो है कर सकें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।